कभी दोड़ते भागते लोग, कभी आस्मान सी उंचाई, बंती बदलती जिंद्गियों का शहर है सूरत, और सूरत की फास्ट लाइफ को सूपर फास्ट गती देने सूरत आ पहुँची है मेट्रो रे, बढ़ते सूरत की बदलती लाइफ स्टाइल वैसे तो सूरत की पैचान डाइमंड सिटी के तौर पर है, लेकिन डाइमंड बूर्स, ड्रीम सिटी, बी आटी एस जैसे कई प्रोजेक्ट्स आज सूरत शहर की लाइफ स्टाइल को गती दे रहे हैं ये प्रधान मंत्री जी का ही सपना था कि सूरत विश्व का सबसे बड़ा डाइमंड हब बने, जिसके लिए सूरत को बहतर कनेक्टिविटी प्रधान करने के हेतू, एहमदाबाद मुंबई एक्सप्रेस वे और बुलेट ट्रेन जैसे महत्वपूर्ण प्रजेक्स पर काम चल रहा है और सूरत की प्रगती को अविरत गती देने का काम करेगी सूरत मेट्रो रेल, प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदीजी के विजन का ही परिणाम है कि एहमदाबाद में मेट्रो रेल की सफल शुरुआत के बाद सूरत गुजरात का दूसरा शहर होगा, जहां म मेट्रो रेल लोकल ट्रांस्पोटेशन का हिस्सा बनेगी, जिसमें 40 किलोमेटर के सूरत मेट्रो प्रजिक को मन्जूरी दे दी गई है, 12,020 करोड रुपों की लागत से प्रधम चरण के इस नेटवर्क में दो कॉरिडॉर का निर्मान किया जाएगा, जिसमें कॉरिडॉ और एक मेट्रो रेल सर्थाना से ड्रीम सिटी का 21 किलोमेटर का सफर तै करेगी, 6 भूमिगत स्टेशनों समेथ 20 स्टेशन के साथ ये कॉरिडॉर, जबकि कॉरिडॉर 2 वेसान से सारुली तक का 18 किलोमेटर का सफर तै करेगा, 18 एलिवेटेड स्टेशन के साथ बनने वाला ये पूरा कॉरिडॉर होगा, एलिवेटेड कॉरिडॉर, कुल मिलाकर रेल्वे स्टेशन से लेकर बस अड़े तक और बी आटीएस से लेकर सिटी बस नेटवर्क तक, सब के साथ एक एक रुत, सूरत का मेट्रो रेल नेटवर्क, जहां हर एक किलोमेटर पर होगा स्टेशन, ये प्रोजेक्ट मार्च दोहजार चौबिस तक हो जाएगा, पूरी तरह से कार्यानमित, प्रदान मंत्री मोदी जी के ट्रांजिट ओरिएंटेड डेवलप्मेंट के लक्ष को पूर्ण करने और लास्ट माइल कनेक्टिविटी उपलब्द करवाने, एवं सूरत शहर की प्रगती के नए आयाम कायम करने वाले सूरत मेट्रोवेल खुजेक के निर्मान कारेका, आज प्रदान मंत्री शी नरेंद्र मोदी जी के करकमलों से हो रहा है शुभारंब।